अस्सलाम वालेकुम, welcome back to again my YouTube channel. आज के व्लॉग में मैं आपके साथ बहुत ही ज़बरदस्त किचन से related tips and tricks and कुछ Cleaning hacks आपके साथ शेयर करूंगी। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। कोई भी टिप्स आपकी ज़िंदगी को और आपके कामों में आसानी पैदा कर सकता है। तो वीडियो को लाइक भी कीजिएगा, लाइक करने से पता चलेगा कि मेरे tips and tricks आपको पसंद आ रहे हैं और मज़ीद ऐसे टिप्स लेकर आने की ट्राई करूँगी। चलें वीडियो शुरू करते हैं। पहले टिप्स की तरफ चलते हैं। जैसे ही हम cooker प्रेशर में कोई दाल वगैरह या यखनी वगैरह को बॉयल करते हैं तो क्या होता है कि इस तरह जो है अंदर से गैस और पानी वगैरह रिमूव होना शुरू हो जाता है। मैंने किसी के कहने के ऊपर थोड़ा सा आयल इसके अंदर डाल दिया, नमक डाल दिया, उन्होंने कहा कुछ भी नहीं होगा, सब बेकार है। ये देख लें, सब कुछ डालने के बाद भी इसकी ये कंडीशन आपके सामने मैं दिखा रही हूँ। इसके बाद मैंने क्या किया, cooker प्रेशर को बंद किया। बंद करने के बाद इसके अंदर से गैस रिमूव की। गैस रिमूव करने के बाद ढक्कन को थोड़ा बहुत मैंने वाश किया। वाश करने के बाद अब मैंने अपनी टिप इसके अंदर जो आज़माई, जो मैं पहले से आज़मा रही थी, मैंने एक स्टील का चम्मच जो इसके अंदर डाल दिया। हो सके तो आप एक स्टील की कटोरी डाल दें। मैंने कहा आज नहीं डालती, चलें कोई और टिप जो है वो मैंने देखी थी यूट्यूब पे, तो मैंने कहा वो इस्तेमाल करती हूँ। आयल डाल दें जी और नमक डाल दें, कुछ भी नहीं होगा। लेकिन आपके सामने cooker प्रेशर की क्या हालत हो गई है, इसको तो बाद में हम नीट एंड क्लीन करेंगे। लेकिन मैं आपको दिखा दूँ, चम्मच रखने के बाद जो है cooker प्रेशर में से ना गैस रिमूव हुई, ना उसके अंदर से जो सूप वगैरह था दाल का वो रिमूव हो रहा था। तो उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो बहुत पसंद आई होगी। मेरी वीडियो में कोई भी tips and tricks और हैक्स ऐसे नहीं होते जो कि बेकार हों। अगले टिप्स की तरफ चलते हैं। हम बाज़ार से बहुत ही महंगा जो होता है ग्रीक योगर्ट लेकर आते हैं, लेकिन यहाँ पर मैं आपको चंद ही सेकंड में घर पर ग्रीक योगर्ट बनाना सिखाऊंगी। ग्रीक योगर्ट जो होता है ये ज़्यादातर डाइट पे जो लोग होते हैं वो इस्तेमाल करते हैं। तो यहाँ पर हमने क्या करना है, एक मलमल का जो है कपड़ा होता है हमने वो बिछा लेना है। उसके ऊपर घर का बना हुआ जो दही होता है हमने वो अंदर डाल देना है। डालने के बाद हमने अब इसकी पोटली बना देनी है और हमने इसको या तो पकड़े रखना है, अगर आपके पास टाइम नहीं है तो आप ऐसे करें किचन में किसी भी जगह पर इसको लटका दें और नीचे बर्तन रख दें। अजाफी पानी जो होगा दही का वो सारा रिमूव हो जाएगा। ये देखें यहाँ पर मैंने इसको पकड़ा था और कुछ देर के बाद ये पानी जो है सारा रिमूव हो गया और मैंने थोड़ा सा इसको किचन की विंडो के साथ लटका दिया। इसके बाद इसकी मैं लुक दिखाती हूँ आपको। सारा पानी जो उसका था वो स्टेन आउट हो गया। स्टेन आउट के बाद ये हमारे पास जो है अब ग्रीक योगर्ट हमारे पास जो है अवेलेबल है। घर का अपनी आंखों के सामने फ्रेश और बिल्कुल केमिकल से पाक आपका ग्रीक योगर्ट रेडी हो गया है। आप ही थोड़े से टाइम में ग्रीक योगर्ट बनाएं और अपनी सेहत को दोबाला करें। अगले टिप्स की तरफ चलते हैं कि आ, क्या होता है कि हमारे स्कूल के बच्चों के जो बैग होते हैं वो मैले हो जाते हैं। लंच बॉक्स हम डाल के देते हैं, कभी कभार लंच बॉक्स ओपन हो जाता है, आयल लग जाता है, इंक लग जाती है, डस्ट लग जाती है। बच्चे बैग को इधर उधर रखते हैं, स्कूल में घुमाते फिरते हैं और डस्ट वगैरह लग जाती है। तो इसको नीट एंड क्लीन करना बहुत ही आसान है। आपने क्या करना है, एक बड़ा आपने टब ले लेना है, उसके अंदर आपने पानी डाल देना है। पानी डालने के बाद आपने डिटर्जेंट पाउडर जो होता है जिससे हम अपने कपड़े वगैरह वॉश करते हैं घर में नॉर्मल, आपने वो डिटर्जेंट इसके अंदर आपने डाल देना है। डिटर्जेंट डालने के बाद आपने इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब मैं आपको ये बता रही हूँ कि हमने इसको अच्छे से मिक्स इसलिए करना है कि हमने जो इसके अंदर थर्ड चीज़ डालनी है उसके बाद हम इसको हाथ से मिक्स नहीं कर सकेंगे। तो यहाँ पर हमने अच्छे से डिटर्जेंट को हमने मिक्स कर लिया है। अब मिक्स करने के बाद हमने जो इसके ऊपर अब नीम गर्म पानी जो होता है हमने वो डालना है ताकि जो बैग की मैल कचैल होगी, जो उसके ऊपर आयल वगैरह लगा होगा, इंक लगी होगी, वो धीरे धीरे गर्म पानी से सारी रिमूव हो जाएगी और हमें वाश करने में आसानी होगी। तो यहाँ पर अब हमने इसके अंदर जो है ये देखें गर्म पानी जो है वो डाल दिया है। इतना डालना है कि हमारा जो बैग है वो इसके अंदर कम्प्लीटली तौर पर जो है वो डिप हो जाए। तो हमने अब इसके अंदर गर्म पानी तो ऐड कर दिया था, लेकिन अब हम हमने क्या करना है, अपने बैग को उठाना है और इसको अच्छे से हमने डिप कर देना है। डिप इस इस तरीके से करना है कि इसका जो है ना सारे पार्ट्स जो हैं इसके बैग के कम्प्लीटली तौर पर पानी में डिप हो जाएं। यहाँ पर कम्प्लीटली तौर पर अब इसको डिप कर दिया है और तकरीबन इसको हमने पंद्रह से बीस मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देना है। पंद्रह से बीस मिनट हो गए थे तो अब हमने क्या करना है, इसको इसी के अंदर रहने देना है। और जो कपड़ों वाला बुरश होता है जिससे हम जो है कपड़ों वगैरह से मैल वगैरह उतारते हैं, वो बुरश लेना है और हल्के हाथों से हमने क्या है इसके ऊपर इसको रगड़ना है। जहाँ जहाँ इंक लगी होगी वहाँ पर हमने इसको हल्के हाथों से रगड़ना है। तो हल्का हल्का पानी अंदर से लेते रहना है बुरश के साथ और ऐसे इसको डिप करके तो हल्के हल्के हाथों हमने इसको अच्छे से रगड़ना है। इसकी हर चारों तरफ से हमने इसको अच्छे से रगड़ लेना है ताकि जहाँ जहाँ मैल वगैरह लगी। इसके बाद वाश करना, वाश करने के बाद आपने इसको लटका देना है।
और इसकी ये देखें इसकी फ़ाइनल लुक, ऐसे लगता है जैसे बिल्कुल नया और नीट एंड क्लीन हो गया है। थोड़ी सी मेहनत के करने से आपके बच्चों के स्कूल के बैग बहुत ही साफ़ सुथरे और नीट हो जाते हैं। अगर नीट बैग हो और नीट यूनिफॉर्म हो तो बच्चा और स्टूडेंट जो होता है वो बहुत ही अच्छा लगता है। उम्मीद करती हूँ आपको आज की वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी। वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा एंड सब्सक्राइब कीजिएगा और कमेंट्स बॉक्स में जाकर अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।